आज आप सबको थेंक्यू करने का स्पेशल ओकेजन है क्योंकि हमारे चैनल ने आपकी मदद से और सब जो भी मेरे व्यूवर्स हैं उनकी मदद से 100,000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर दिया है और यूट्यूब ने चैनल को वेरिफाइब भी कर दिया है तो congratulations to all of you जो भी चैनल देखते हैं पूरी टीम को, Meridian Overseas को सब को बहुत बहुत बदाई इस चीज की और साथ में क्योंकि हमने 100,000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करें तो आपके लिए एक informative वीडियो बनाना भी बहुत जरूरी था जिसके अंदर जो भी students UK का प्लैन कर रहे है कि कहां पे scholarship सबसे अच्छी हैं और कहां पे सबसे जदा affordable universities आपको मिल सकती है इसके लिए हमने shortlist करी है friends, तीन universities जो इस channel को starting से देख रहे हैं उनको पता है कि इन universities पे हमने काफी stress दिया है क्योंकि यहां पे आपको सबसे affordable education मिलती है UK के अंदर other than any other university in UK तो पहली बात हम start करते हैं तीनों universities से और कहां पे कितनी scholarship है उसके बारे हम बात करेंगे लंडन के बाद में UK के अंदर सबसे बड़ी जो city है वो है Birmingham Birmingham के अंदर यह university है Birmingham City University और करीब-करीब 2500 pounds तक की आपको scholarship मिलती है और इसके admissions अभी से ही open है और यह मानके चलिए कि जून से पहले पहले इन तीनों universities में admissions full हो जाएंगे तो आपको अगर September 2022 आप plan कर रहे हैं तो अभी से ही आपको application से start करनी पड़ेगी तो 2500 तक की scholarship इसमें आपको मिलती है साथ में IELTS waiver आपको मिलता है आपको IELTS देने की जूर्वत नहीं है अगर certain marks आपके English के अंदर है तो और friends इसके अलावा आपकी जो tuition fees है वो भी काफी affordable है tuition fees जो है वो range करती है course to course, bachelor's, master's तो एक fix tuition fees नहीं है आप university की website पे जाके tuition fees अपने course की चेक कर सकते हैं और उसमें से आप up to 2500 तक की scholarship वहाँ ले सकते है majority of students जो है उनको 1500 pounds की आपे scholarship मिलती है इसके बाद में चलते है friends number 2 पे सबसे important चीज़ है कि जो भी बच्चे UK जाना चाहते हैं उनकी सबसे पहली priority रहती है London तो University of East London जो है वो लंडन के अंदर situated है और लंडन में इस से affordable university आपको और कोई भी नहीं मिलेगी क्योंकि यह university आपको up to 5000 pounds scholarship देती है यानि कि 15,000 pounds अगर fees है तो 10,000 pounds में आप master's या bachelor's course कर सकते हैं depending on your profile की आपको कितनी scholarship मिलती है लेकिन इसमें एक चीज़ और है कि 2500 pounds की जो scholarship है वो आपको guaranteed है as being international student वो तो आपको मिलेगी ही मिलेगी बाकी की scholarships आपकी application पे depend करता है जिसमें हमारे counselors आपकी help करेंगे और आपको जो benefit मिल सकता है वो सारा दिलवाने की कोशिश करेंगे नंबर वन पे हम आते हैं फ्रेंट्स वूस्टर युनिवस्टी यह बहुत ही अलग और strategically जो है located युनिवस्टी है यह लंडन से करीबन 1.5 hour और बर्मिंगम से करीबन 25 to 35 minutes की दूरी पे है और इस युनिवस्टी में सबसा अच्छी चीजी है आपके पास अगर बैचलर में 55% मांक्स है तो आपको स्ट्रेट अवे 2,000 पाउंड की स्कॉलर्शिप मिलती है और अगर 60% या उससे ज़्यादा अगर आपके बैचलर में मांक्स है तो आपको स्ट्रेट अवे 3,000 तो रिकूट्मेंट मेनेजर हैं इंडिया साउथ एशिया के और साथ में जो इंटरनेशनल एडमिशन्स टीम से एशलीन में में है वो मेरे साथ ट्रेवल कर रहे हैं सारे ओफिसेज में में मेरीडियन ओवरसीज के जिसकी डेट आप यहां चेक कर सकते हैं या फिल्म हमारी वेबसाइट पे अपकमिंग इवेंट्स में जाके आप चेक कर सकते हैं किस दिन और किस टाइम हम कौन से ऑफिस में आने वाले हैं तो आप स्ट्रेट अवे आके हमसे फेस टू-फेस काउंसलिंग इसके बारे में ले सकते हैं मैं खुद वा रहूंगा तो जो भी लोकेशन आपको सूट करती हैं वहां आप आके मेर से डिरेक्ली मिल सकते हैं अगें 100,000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हुए हैं और अब आप मुझसे आके भी मिल सकते हैं आपकी चाहिवी लोकेशन पे जो भी ओफिस आपको नियरेस्ट पढ़ता है वहां पे आके आप मेर से बात क करें तैंक यू सो मच और आप अपनी चाहते हैं अपने किसी बी कांसलर के साथ आप डिरेक्ली एप्लिकेशन करवा सकते हैं वीजा फाइल सब्मेशन करवा सकते है तो वेबसाइट विजिट करें और अपना रेजिस्ट्रिशन करें ताकि आपके सारी प्रोसेस स्मूथ र झाल झाल